आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जब भी अगर आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जैसे कि एज रिस्ट्रिक्टेड, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर मिल जाता है जैसे कि अगर आपकी वीडियो कोई प्रमोट आप कर रहे हैं पैसे लेकर, ठीक है, तब आपको यहाँ पर टिक करने का ऑप्शन मिल जाता है। पर इसी के साथ में यहाँ पर कुछ समय पहले, दो तीन दिन समय पहले आपको यहाँ पर मिल जाता है अल्टर कंटेंट, ठीक है। तो इसका मतलब आखिर क्या है और एक्चुअली में आखिर हमें यस करना चाहिए या फिर नो करना चाहिए। मैं आपका समय ज़्यादा लेते ना लेते हुए, ठीक है, मैं आपको सीधे यहाँ पर डायरेक्टली बता देता हूँ। जैसे कि सबसे पहले अगर आपकी जो वीडियो है, ठीक है, अगर आप बच्चों के लिए कंटेंट बनाते हैं तो आपको ऊपर वाले पर यस पर सिंपली क्लिक करना है, yes it's made for kids, ठीक है। तो कहने का मतलब है हाँ मैं बच्चों के लिए वीडियो बनाता हूँ, ठीक है। इसी के साथ में अगर आप बच्चों के लिए कोई वीडियो नहीं बनाते हैं तो आपको यहाँ पर no it's not made for kids ये आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आपका ये तो हो गया यहाँ पर सिलेक्ट। उसके बाद में आपको यहाँ पर आ जाता है जैसे कि पेड प्रमोशन, ठीक है। जैसे कि अगर आप वीडियो की कोई प्रमोशन करते हैं, जैसे कि कई सारी कंपनियां ऐसी होती हैं जो कि आपसे पैसे देकर वीडियो बनवाती हैं, ठीक है, और वो कहती हैं कि इस वीडियो को आप अपने ही चैनल पर अपलोड कीजिएगा, ठीक है। अगर कोई आप ऐसी वीडियो बनाते हैं तो आपको इस पर सिंपली टिक कर देना है। इसी के साथ में अब आ जाता है कि यहाँ पर देखो ये ऊपर वाली पॉलिसी और आपको ये नीचे वाली पॉलिसी, आपको इन्हें आपको सिलेक्ट करना ही पड़ेगा हर वीडियोस में, ठीक है। जैसे कि आपको यहाँ पर मिल रहा है ये यस और नो का ऑप्शन, ठीक है। तो कंटेंट है, जैसे कि आप जानते हैं कि YouTube भी है, अब आपको इस शॉर्ट वीडियोस में आपको एआई का ऑप्शन देखने को मिलेगा बहुत ही जल्द, ठीक है, जो कि आप सारे के सारे काम आप एआई से ही कर पाएंगे YouTube में, ठीक है। पर जो ओरिजिनल कंटेंट होगा वो अलग ही होगा और इसमें ऐसा नहीं है कि इतनी ज़्यादा हाई देगा, ठीक है। हालांकि YouTube ने अपडेट में बताया था कि एआई का जो ऑप्शन है वो आपको शॉर्ट वीडियो में भी मिलेगा, ठीक है, यानी कि YouTube से आप वीडियो बना पाएंगे, उसमें भी आपको एआई का ऑप्शन मिलेगा। पर उसमें आपको कुछ ऐसा नहीं दिया जाएगा जैसे कि आपने किसी की फोटो ले ली और इस हाई लेवल की, ठीक है, तो उसमें थोड़ा बहुत दिया जाएगा, वरना जो ओरिजिनल कंटेंट बना रहा है उनकी तो कोई सुनेगा ही नहीं, ठीक है, तो इतना हाई नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो इस उसी चीज को लेकर यहाँ पर ये पॉलिसी उन्होंने बनाई है कि ये कह रहे हैं कि आप खुद बताएं हमें, ठीक है, कि जो आपकी वीडियो है वो एआई के जरिए बनी हुई है। जैसे कि कुछ लोग होते हैं किसी की फोटो लेते हैं और आज के दौर में जो एआई टूल्स हैं वो कुछ ऐसे टूल्स हैं जो कि उनकी फ़ोटो को लेकर और वो वीडियो बना लेते हैं, ठीक है, और डायरेक्टली फेस हिलता हुआ और जैसे कि आँखें वगैरह सब कुछ वैसे ही चलती है, ठीक है, पर वो एआई का यूज़ करी हुई होती है तो उसमें आवाज़ वगैरह थोड़ी चेंजेस वगैरह हो सकती है। हालाँकि आज के दौर में आवाज़ को भी आप यहाँ पर बुलवा सकते हैं, ठीक है, किसी की भी आवाज़ किसी भी सॉफ्टवेयर के ज़रिए निकलवा सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं एआई के, ठीक है। तो तो ये उसी चीज़ को लेकर ये पूछा पूछ रहा है कि या क्या जो आप जो वीडियो बना रहे हैं वो एआई से रिलेटेड है, ठीक है, यानी कि आपने कुछ ऐसे दृश्य से रिलेटेड वीडियो बनाई है जो एआई का यूज़ करके, ठीक है। तो अगर आपने बनाई है तो यस पर सिंपली क्लिक करेंगे, अगर नहीं बनाई है तो आपको नो पर सिंपली क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप नहीं बनाते हैं, ठीक है, एआई का यूज़ नहीं करते हैं तो आपको नो पर सिंपली क्लिक कर देना है और आपको एक ही बार में ये सारी सेटिंग्स कर देना है। वो सेटिंग्स किस तरीके से होंगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले तो मैं यहाँ से इसे डन कर देता हूँ। तो आप यहीं से ही कर सकते हैं, ठीक है। हालाँकि आप यहाँ से भी कर सकते हैं, जैसे कि सेटिंग्स का ऑप्शन अगर इन्होंने दे दिया हो तब ठीक है। यहाँ पर तो कई बार होता है ये ऑप्शन देते नहीं है, जैसे कि एडवांस पे जाएँगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो वाला ऑप्शन दिया गया है कि आप बच्चों के लिए बनाते हैं या फिर आप 18 साल से ऊपर के एज के लोगों के लिए बनाते हैं, तो ये ये वाला तो ऑप्शन दिया गया है, पर इसके अंदर अभी वो वाला ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो आप यहीं से ही टिक करके और आप बार बार आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी वहाँ पर, ठीक है। तो आप वहाँ पर बना सकते हैं। अब ऐसे में अगर आप ये सिलेक्ट नहीं करते हैं तो आपका होगा क्या कि कई बार तो ऐसा है कि YouTube देखता रहेगा देखता रहेगा, ठीक है, क्योंकि एक दो वीडियो पे एक्शन नहीं लेता है, तब आपका जो YouTube का एल्गोरिथम सिस्टम है वो आपके चैनल को यहाँ पर रीड करेगा, ठीक है, पूरी तरीके से चेक करेगा। उसके बाद में ये सारी चीजों को चेक करेगा। अगर ऐसे में पकड़ी जाती है आपकी एआई के जरिए वीडियो बनी हुई तो आपको कम्युनिटी गाइडलाइंस का यहाँ पर सामना करना पड़ सकता है। और आप जानते हैं तो कम्युनिटी गाइडलाइंस है कि वो नब्बे दिन में अगर तीन आ जाती हैं तो आपका चैनल है वो टर्मिनेट कर दिया जाता है, ठीक है। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है। इसी के साथ में आपका जो चैनल का मोनेटाइजेशन है वो भी यहाँ पर डिसेबल करा जा सकता है पहले, उसके बाद में आपको कम्युनिटी गाइडलाइंस का सामना करते हुए और आपका चैनल डिलीट भी किया जा सकता है, ठीक है। आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, फिर भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।